दोस्तों, आज के video में मैं आपको एक ऐसे प्रोडक्ट के बारे में बताऊंगी जो कि fungicide का भी काम करेगा, Insecticide का भी काम करता है, साथ ही एक ये tonic भी है और एक plant growth primoter भी है। इतने सारे बेनिफिट। और दोस्तों सबसे अच्छी बात है कि ये कोई पेस्टिसाइड नहीं है, ये है एक बायो प्रोडक्ट जिसके बारे में हम लोग डिस्कस करेंगे। इसके बेनिफिट भी जानेंगे, इसकी डोज कैसे तैयार करते हैं, स्प्रे करेंगे या फिर ड्रिप से दे सकते हैं, सारी डिटेल इस video में कवर करेंगे, तो video के अंत तक जरूर बने रहिए। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं anita singh, आप देख रहे हैं आपका अपना YouTube channel Indian organic journey. दोस्तों video शुरू होने से पहले प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए ताकि मेरे लेटेस्ट अपडेट आप तक फटाफट पहुंचते रहिए। आइए आज कुछ नया सीख लेते हैं। जिस प्रोडक्ट के बारे में मैं बात करने जा रही हूँ, आप बताने जा रही हूँ, ये है दोस्तों gainexa, upl कंपनी का gainexa. ये एक बायो प्रोडक्ट है। इसके क्या-क्या बेनिफिट्स हैं, कैसे हम प्लांट्स में दे सकते हैं, कौन सी स्टेज पे हमें देना चाहिए, और साथ ही मैं आपको लाइव भी दिखाऊंगी कि कैसे हम लोग स्प्रे दे स्प्रे इसका करते हैं या फिर हम लोग ड्रिप से चलाते हैं, कैसे इसका यूज करते हैं और डोज कैसे बनाते हैं। तो video के अंत तक ज़रूर बने रहिए। ये एक बायो प्रोडक्ट है, पेस्टिसाइड नहीं है, तो इसके कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं होते हमारी फसलों में। और साथ ही दोस्तों ये एक fungicide भी है, एक Insecticide भी है, टोनर का भी काम करता है और plant growth primoter का भी काम करता है। इसका कॉम्बिनेशन की बात करें तो stabilised orthosilicic acid two percent का इसमें कॉम्बिनेशन है। ये दोस्तों इस पर लिखा हुआ भी है, Stabilized orthosilicic acid two percent का इसमें कॉम्बिनेशन है। ये देखिए। अब बात करें कि कौन-कौन सी फसलों में हम लोग यूज कर सकते हैं, तो दोस्तों धान, कपास, गेहूं, आलू, मिर्च, टमाटर, किसी भी सब्जी वर्गीय फसलों में, या फिर बागवानी कर रहे हैं तो बागवानी में आम, अनार, कीनू, संतरा, मौसमी, किसी भी बागवानी फसल में यूज करो या सब्जी वर्गीय फसल में यूज करो या रूटीन फसलें जैसे धान, गेहूं, कपास वगैरह हो गए, इनमें आप लोग यूज कर सकते हैं बिना किसी झिझक के। बहुत ही अच्छा इसका बेनिफिट है, सभी प्रकार की फसलों में हम लोग इसका यूज कर सकते हैं। इसके बेनिफिट क्या है भाई यूज करने के, कि हम लोग क्यों यूज करें हमारी फसलों में, क्यों इसका उपयोग करें, तो वो हम लोग एक बार देख लेते हैं। फिर मैं आपको लाइव दिखाती हूँ कि हम लोग इसका कैसे इसका डोज तैयार करेंगे, स्प्रे करेंगे या ड्रिप्स देंगे, कैसे हम लोग तैयार करेंगे। तो इसका सबसे जो इम्पोर्टेंट बेनिफिट है वो है दोस्तों कि एक ये कीटनाशक भी है और फंगस को भी कंट्रोल करता है। ये बायोजेनिक सिलिकॉन परत बना करके फंगस और कीट दोनों से ही प्रोटेक्ट करता है हमारी फसलों को।
दूसरा जो इम्पोर्टेंट बेनिफिट है वो है दोस्तों अजैविक तनाव के प्रति पौधों में सहनशीलता को बढ़ाता है। यानी कि पानी कम दे रहे हैं या ज़्यादा दे रहे हैं, बारिश कम ज़्यादा हो रही है या फिर हमारी सॉइल में कहीं पर भारी तत्वों की मात्रा ज़्यादा है, लवणता ज़्यादा है, क्षारीयता ज़्यादा है, उन सब के प्रति हमारी फसलों में, हमारे पौधों में सहनशीलता को बढ़ाता है। तीसरा जो इम्पोर्टेंट इसका बेनिफिट है वो है दोस्तों की कैटायन एक्सचेंज कैपेसिटी को ये बढ़ाता है। और हमारे पास बहुत सारे कमेंट्स आते हैं कि भाई फल ड्रॉप हो रहे हैं, फ्लोरिंग स्टेज पे फूल ही झड़ रहे हैं, तो उसके लिए क्या उपाय करें। तो ये बहुत ही अच्छा उपाय है, क्योंकि इससे फ्रूट ड्रॉप की समस्या बिल्कुल नहीं रहती है। चाहे किसी भी फसल में आपके फ्रूट ड्रॉप की समस्या हो रही है, फल झड़ रहे हैं या फ्लोरिंग स्टेज पे फूल ही झड़ रहे हैं, तो उस सिचुएशन में आप लोग इसका यूज कर सकते हैं।
तो दोस्तों अभी हम लोग इसकी डोज तैयार कर रहे हैं। ये 200 लीटर का टैंक है जो पानी से हमने फिल कर लिया है और ये है 500 ml। इसे अच्छे से मिक्स करके और हम लोग ये अनार की फसल पे अभी स्प्रे करेंगे। दोस्तों इसके बेहतर रिजल्ट के लिए आप लोग ड्रिप के बजाय सिर्फ स्प्रे करें, क्योंकि ये fungicide और Insecticide है तो स्प्रे से बहुत ही अच्छा रिजल्ट आता है, इसलिए आप लोग इस तरीके से डोज तैयार करके स्प्रे ही करें। फ्रूटिंग स्टेज पे दोस्तों कोई सी भी फसल हो जो फ्रूट ड्रॉप की समस्या आती है वो बिल्कुल नहीं आती है इससे, इसलिए हम लोग आज इसका स्प्रे कर रहे हैं।